Welcome to channel दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। आज का टॉपिक बेहद बेहद ही इंपॉर्टेंट है। खैर, इसके बारे में जो अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं बीपीएससी का सिलेक्शन किट, मैं इसके बारे में बाद में बात करूंगा। पहले जिस विषय पर इस जो दोस्तों ये वीडियो होने वाला है, मैं उसके बारे में आपको बताना चाहूँगा, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो सबसे हेक्टिक काम है ना आपका NCERT बुक को पढ़ना, यहाँ पे सबसे ज़्यादा हेक्टिक काम है दोस्तों, ठीक है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो भी आप अगर NCERT बुक पढ़ते हैं या SCERT बुक पढ़ते हैं, इसको पढ़ने का बेस्ट तरीका क्या होगा, बेस्ट वे क्या होगा कि जिससे कम से कम डे में मैं आपको बताऊंगा, जिस तरीका से बताऊंगा ना, अगर क्या आप पढ़ते हैं तो कम से कम मात्र पंद्रह दिन में अगर क्लास सिक्स से लेकर क्लास टेन तक सारा के सारा बुक्स आप बहुत बेहतरीन तरीका से पढ़ सकते हैं। साथ ही साथ आज हम जानेंगे कि आखिर किसी भी एग्जाम के लिए, खास करके जो बिहार शिक्षक बहाली एग्जाम हो रही है, उसके लिए आपको करंट अफेयर कैसे रेडी करना है, ठीक है। तो एक एक करके हम बातें करेंगे, उसके बाद आपको मैं बताऊँगा कि बीपीएससी का सिलेक्शन किट क्या है, इसको कैसे वर्क करता है, क्या इस चीज़ में मिलता है, ठीक है। तो एक एक करके इस वीडियो में बने रहे। सबसे पहले हम बात करते हैं आपका कि यहाँ पे जो आखिर में SCERT और NCERT का जो बुक्स है उसको आपको पढ़ना किस तरीका से, किस तरीका से आप पढ़ेंगे कि आपको एकदम हंड्रेड परसेंट यहाँ पे उसका फ़ायदा होने वाला है, ठीक है। तो उसी बारे में हम आपको पहले बताते चलेंगे। सबसे पहले आपको क्लास सिक्स से लेकर क्लास टेन तक आइएगा, जिसमें आपको सब्जेक्ट मिलते हैं साइंस, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और इकोनॉमिक्स। ये मेनली सब्जेक्ट है, आपको इसी को कवर करना है। तो यहाँ पर सिक्स से टेन तक देखिएगा तो साइंस के लिए आपके पाँच बुक्स होंगे, हिस्ट्री का भी पाँच बुक्स होंगे, ज्योग्राफी का भी पाँच बुक्स होंगे, पॉलिटी का भी पांच बुक्स होंगे और इकोनॉमिक्स का यहाँ पे छः बुक्स देखने को मिलते हैं। इतने सारे बुक्स को आपको कैसे अगर के आप पढ़ते हैं तो 10 से 15 दिन में मैं आपको गारंटी के साथ बोलता हूँ कि आप इसको खुद से पढ़ के यहाँ पे कंप्लीट कर सकते हैं। किस तरीका से आपको पढ़ना है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले एक एक करके चल के मैं बताता हूँ किस तरीका से पढ़ना हूँ। जैसे कि मान के चलिए मैं एक कोई भी बुक्स यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे, जैसे कि आप लोग देख रहे होंगे, मैं अपने स्क्रीन पे एक बुक्स ओपन कर दिया है। ये आपका क्लास टेंथ का यहाँ पे ज्योग्राफी का बुक्स है, क्लास टेंथ का यहाँ पे ज्योग्राफी का बुक्स है, या मैं कोई दूसरा बुक यहाँ पे अगर क्या आपको नजर आ रहा होगा तो ये आपका क्लास यहाँ पे एलेवेंथ का, एक सेकेंड टाइम दीजिए हमको, क्लास एलेवेंथ का यहाँ पे ज्योग्राफी का बुक है। तो आपको किस तरीका से पढ़ना है दोस्तों, आपको पहला दिन डे वन में क्या करना है, आपको दस दिन तक लगातार यही चीज़ फॉलो करना है। मात्र और मात्र बुक्स अगर के आपके पास हैं, अगर के नहीं है तो आप इसको यहाँ पे डाउनलोड कर लीजिए गूगल से, इसका लिंक्स वगैरह मैं दे दूंगा, या अगर के आप डायरेक्ट जाके गूगल पे वहाँ पर सर्च करते हैं कि NCERT बुक, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको क्या करना है NCERT पढ़ने के लिए, पहले दिन तक जितने भी बुक्स हैं क्लास छः से लेकर क्लास दस तक, आपको उसको केवल और केवल रीडिंग डालना है। किस तरीका किस तरीका से रीडिंग डालना है मैं आपको पहले बताता हूँ। जैसे ही ये बुक आप लोग देख लीजिए, इस बुक अगर कि आपके पास इसको हार्ड कॉपी में है तो सबसे बढ़िया, नहीं तो डाउनलोड कर सकते हैं। आपको क्या करना है, जैसे आप हिंदी का कथा कहानी पढ़ते हैं ना, बस इस बुक्स को आपको वैसे ही पढ़ना है। उस बुक्स को बस पढ़ते जाइए और जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ ये इसमें दिए गए हैं, जैसे यहाँ पे देख लीजिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे दिए गए हैं, उसको आपको हाईलाइट करते चलना है, ठीक है। ये काम <coughs> पहली बार जब आप पढ़ रहे हैं।
फर्स्ट टाइम आपको बुक पढ़ रहे हैं तो आपको उसको कुछ नहीं करना, केवल और केवल रीडिंग डालना है। याद रखिएगा, आपको रटने का, याद करने का कोई ज़रूरत नहीं है, आपको रीडिंग डालना है, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको हाईलाइट करना है, यही दोनों चीज़ें करते चलना है आपको। जिस तरीका से आपको एक दिन में कम से कम सौ पन्ना पढ़ना ही है किताब, आप लोग याद रखिएगा। जैसे ही <coughs> ये बुक देख सकते हैं, मैंने जो भी नोट्स बनाए थे आप लोग मैं नोट्स जो देता हूँ, ये सारे चीज़ों को पढ़ने के बाद जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है मैं आप लोग को बताता हूँ और मैं भी यही चीज़ करता हूँ। तो आपको क्या करना है, जैसे <clears throat> यहाँ पे आते हैं, साइंस का पाँच बुक्स है, आपको क्लास सिक्स से उठाना है, क्लास सिक्स, सेवन और एट, ये थोड़ा सा छोटा छोटा मतलब क्लासेज हैं तो इसमें उतना चीज़ इंपॉर्टेंट देखने को नहीं मिलते हैं। आपको पहला दिन क्या करना है, क्लास सिक्स का जो भी बुक्स हैं यहाँ पे, हिस्ट्री हो गया, हिस्ट्री हो गया, चाहे साइंस हो गया, ज्योग्राफी हो गया, पॉलिटी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, इसको दो दिन के अंदर में आपको सारा का सारा बुक्स रीड करना है। रीड करने में यार कितना टाइम लगता है बताओ, अगर कि आपके पास कोई न्यूज़पेपर आ जाए या कोई स्टोरी का बुक्स मिल जाए तो उसको आपको रीड करने में कितना ही समय लगेगा। तो आप इसको जो भी यहाँ पे इसमें दस किताब देखेंगे, दस से बारह किताब जो भी देखेंगे ना, तो आप उसको दो दिन के अंदर में इजीली पढ़कर ख़त्म कर सकते हैं। याद रखिएगा, फर्स्ट टाइम, फर्स्ट टाइम जब आप पढ़ रहे हैं आपको केवल और केवल इसको रीड करना है, रीड करके हाईलाइट करना है, ठीक है। आप ऐसे ही सारे चैप्टर के लिए यहाँ पे क्लास सिक्स का हो गया, सेवन का हो गया, एट का हो गया, नाइन्थ का हो गया, टेंथ का हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे पाँच पाँच दिन यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे टोटल आपका एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पे एक क्लास में आपको दो दिन लग रहे हैं, तो टोटल पाँच यहाँ पे क्लास है, तो आपको दस दिन के अंदर में सारा का सारा बुक्स पढ़ लेने होंगे। अगर के बुक्स नहीं है तो आप मोबाइल में या लैपटॉप में या टैब में जो भी हो आप वहाँ से डाउनलोड कर ले, या बुक्स नहीं है तो सस्ता में NCERT बुक्स मिल जाते हैं, आप जाके बाजार से खरीद लेते हैं। आपको बस दस दिन का आप यहाँ पे टारगेट लेकर चलिए कि मेरा दस दिन का टारगेट है, केवल और केवल हमको किताब पढ़ना है, हमको कुछ समझना नहीं है, कुछ याद नहीं करना। जैसे कि मैंने यहाँ पे देखिए एलेवेंथ क्लास का जो नोट्स बनाया था उसमें आपको कुछ नहीं करना है, वही तरीका मैं जो बोल रहा हूं उसी तरीका को आपको अपनाना है। आपको 10 दिनों तक केवल और केवल बुक्स को पढ़ना है और उसमें जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको हाईलाइट करना है, ठीक है। दस दिन तक आपका ये काम करना है। ये जब दस दिन तक आप काम कर लेते हैं ना, आपका यहाँ पे जितना भी मैं बुक्स बता रहा हूँ ना NCERT का, क्लास छः से क्लास दस तक आपका सारा का सारा बुक्स यहाँ पे कवर हो जाएंगे। और दस दिनों के बाद जो पाँच दिन टाइम बचते हैं, देखो दोस्त अभी आपके पास आई होप कि मैं आशा करता हूँ आपके पास फुल टाइम होंगे, यानी कि चौबीस घंटा करके आपके पास नौकरी नहीं होंगे तो चौबीस घंटा करके समय होंगे आपके पास। इसमें अगर कि आप दस घंटा भी डेली देते हो ना तो आपको ये दस से पंद्रह दस दिन तो बहुत ज़्यादा मैं बता रहा हूँ, इससे एक सप्ताह के अंदर में भी खत्म किया जा सकता है। तो आपको यही टारगेट लेके चलना है कि मेरे को दस घंटा डेली पढ़ना है, पहले दस दिनों तक, दस दिनों तक केवल और केवल मेरे को रीड करना है। जिस तरीका से मैंने बताया है, फर्स्ट टाइम जब भी आप पढ़िएगा, जैसे कि यहाँ पे स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसी टाइप से आपको कोई भी एक हाईलाइटर ले लीजिए, ग्रीन ले लीजिए या येलो ले लीजिए, कोई भी कलर ले लीजिए, आपको जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट लग रहे हो, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट लग रहे हो।
आपको लगते हो कि आपका मतलब परीक्षा में ये सवाल पूछा जा सकता है, ये टॉपिक यहाँ बन रहे हैं, ये पॉइंट यहाँ पे बन रहे हैं, वो सारा चीज़ों को हाईलाइट करते जाना है। दस दिनों तक यही काम करना है क्लास सिक्स से लेकर क्लास टेन तक बुक के साथ में। दसवां दिन देखिएगा आपका पूरा का पूरा सिलेबस यहाँ पे कवर हो रहेगा। अब पाँच दिन में क्या करना है, हर क्लास का, क्लास सिक्स का पहल का दिन, फिर सेवेंथ का, एट्थ का, नाइन्थ का, टेंथ का, उसके बाद केवल और केवल आपको वहाँ पर रिविजन करना होगा, ठीक है। I hope कि आप बातें समझ गए। और ऐसे कीजिएगा ना तो आपका दस से पंद्रह दिन के अंदर में जो भी NCERT NCERT का डर है ना वो खत्म हो जाएगा। पहली बार जब कि आप रीड कर, कर रहिएगा तो उसके पीछे का जो कॉन्टेक्स्ट है, जो भी हाईलाइट से आप हाईलाइट किया रहेगा, अब दोबारा आप जब पढ़िएगा तो आपको याद आएगा वो चीज़ को, इसके बारे में मैंने क्या पढ़ा था, इसके बिहाइंड में क्या सीन चल रहे होंगे। तो यहाँ से आपका बहुत ही बेहतरीन दस से पंद्रह दिन में यहाँ पे कवर हो जाएगा। I hope कि आप यही चीज़ें बस आप दो सप्ताह खुद को देकर देखिए, यहाँ पे दस दिन में आपका यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। इसी तरह जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एलेवेंथ क्लास का जो भी चीज़ मैं आपको पढ़ाता हूँ इसी तरीक़ा से मैं पढ़ाता हूँ आपको। जो भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट नज़र आ रहा होगा मैं सारा कुछ को एक जगह यहाँ पे, जैसे कि यहाँ पे आप जब पढ़िएगा तो इसको हाईलाइट कीजिएगा। जब मैं इसको पीडीएफ के तौर में बनाता हूँ तो ये जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मैं उसी को एक जगह पे आपको करके पढ़ाता हूँ, ताकि मेरे को पढ़ाने में भी, आपको पढ़ने में भी वहाँ पर सहूलियत हो। I hope कि आप लोग समझ गए होंगे। देखिए पढ़ने के तो बाज़ार में आप जाइएगा हज़ार बुक मिलेंगे ये सारे लोग को। आपको पता होगा जो शिक्षक बहाली है, जो मैक्सिमम सवाल पूछे जा रहे हैं आपका यहीं से पूछे जा रहे हैं। तो I hope कि ये आप दो सप्ताह कीजिए, आपका यहाँ पे सारा सिलेबस कवर हो जाता है। उसके बाद जैसे ही नेक्स्ट स्लाइड में आइएगा, सबसे पहले हम बताना चाहूँगा कि आपको यहाँ पे करंट अफेयर कैसे पढ़ना है। करंट अफेयर के लिए कैसे पढ़ना है, जिस तरीका से मैंने आपको बताया यहाँ पे आपको NCERT पढ़ने के लिए हूबहू आपको यही करना है। मात्र मात्र एक दिन समय लगेंगे आपको करंट अफेयर पूरा का पूरा रेडी करने में। किस तरीका से आप कोई भी बाजार से करंट अफेयर का बुक उठा के लेके आ जाइए, चाहे वो प्लेटफॉर्म का हो, स्पीडी का हो, कोई भी हो, और आपको दो दिन के अंदर में भी इसको भी एक से लेकर दो दिन के अंदर मैं आपको टारगेट देता हूँ, कोई भी काम बस दो दिन के लिए ही है, आप याद रखिएगा। एक से दो दिन में पहला काम आपका है पूरा का पूरा बुक यहाँ पे रीड करना है। रीड करने के बाद जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है उसको हाईलाइट करना है। आप लोगों ने जब एक बार पढ़े रहिएगा बुक, इसको हाईलाइट करे रहिएगा। अब दूसरा बात क्या करना है, उसके बाद जैसे ही आप ये कर लेते हैं ना, उसके बाद आपको यहाँ पर रिवीजन करते आना है। कोई भी एक बुक ले लीजिए, जो भी मार्केट में अगर के करंट अफेयर मिलते हैं, मैक्सिमम मैं आपको बताता हूँ कि जो भी बुक्स रहते हैं, अच्छे बुक्स रहते हैं, जो भी कॉन्टेक्स्ट भारत में हो रहे हैं, बिहार में हो रहे हैं, उसको वहाँ पर वो लोग वहाँ पर ऐड करते हैं। तो आपको यही करना है, कोई भी एक बुक्स परचेज कर लीजिए और उसको एक बार एक से दो दिन में, ज़्यादा समय मत लगाइएगा आप लोग, क्योंकि ज़्यादा समय तक कोई ना इतना लगातार दस घंटे बारह घंटे नहीं पढ़ सकता है। आप बस टू दो वीक का यहाँ पे आप खुद से टारगेट लीजिए कि दो वीक के अंदर में मेरे को इतना कंटेंट्स को पहले केवल रीड कर लेना है, और अगला एक वीक या दो वीक आपको केवल और केवल जो भी चीज़ें मैंने यहाँ पे बताएँ, कैसे आपको पढ़ना है, कैसे उसको हाईलाइट करना है, बस हाईलाइट चीज़ें अगला कम से कम दस दिन तक केवल रिविजन करता है करना है, इतना पे तो आपका पूरा का पूरा वहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। I hope कि आप लोग समझ गए होंगे। उसके बाद मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, जो भी लोग करंट अफेयर पढ़ रहे हैं, करंट अफेयर इसी तरीके से जिस तरीका से मैंने बताया है मैं आपको।
उसी तरीका से मैं आपको आपके लिए यहाँ पे जो भी चीज़ें हैं, यहाँ पे करंट अफेयर का मोस्ट जो है 500 करंट अफेयर यहाँ पे लेकर आ गया हूँ। मोस्ट इंपॉर्टेंट 500 करंट अफेयर इसमें है। मैं अगर कि आपको इसको पीडीएफ के रूप में एक सेकेंड में दिखाना चाहूँगा तो आप लोग देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए करंट अफेयर जो मैंने आपको बताया, पढ़ने के लिए हज़ार तरीके हैं, बाज़ार में हज़ार किताबें हैं, लेकिन जो आपका सबसे बेस्ट तरीका था पढ़ने का मैं आपको बता दिया और वही चीज़ें मैं आपको, आपका देखिए इसको पढ़ने में थोड़ा टाइम लगता है, जो तो पढ़ने वाला बच्चा होगा दस घंटे पंद्रह घंटे करके वो पढ़ लेगा, बाकी जिनको नहीं पढ़ना है ये चाहते हैं कि जो भी चीज़ें मैंने बताया जिस तरीका से बताया वही चीज़ केवल quality of education, quality of content हमको मिल जाए, अगर मैं उसी को पढ़ना चाहूँ तो वो भी मैं आपके लिए कर दिया हूँ। जैसे कि पहले मैं आपको यहाँ पे करंट अफेयर के बताना चाहूँगा, जिस तरीका से मैंने बताया आपके लिए मैं क्लास जून 2023 से लेकर मई अभी 2024 चल रहा है, इसमें जो भी घटनाएं इस बीच में हुए हैं और जो भी बिहार शिक्षक बहाली के लिए आपका इंपॉर्टेंट है, मैंने सारा कुछ एक जगह महत्वपूर्ण तरीके से जैसे तरीका से मैंने बताया उसी तरीका से मैं आपके लिए यहाँ पे संजो दिया हूँ। इसमें आपको टॉप 500 प्लस यहाँ पे क्वेश्चंस मोस्ट एक्सपेक्टेड जो मेरे को लगता है कि परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, ये सारा चीज़ों का संकलन मैं एक जगह कर दिया हूँ। अगर कि आपको दिखाना चाहूँगा, जैसे आता है कौन क्या से, कभी कभी पूछ लेता है कि भारत के अभी करंट महान्यायवादी कौन है, या तो सबसे पहले यहाँ पूछ ले सकता है आपका कि भारत के लोकपाल कौन है। देखिए कौन क्या है मैं तो हजारों पॉइंट बन जाएंगे, कौन क्या है कैसे है क्या है, लेकिन आपको वही चीज़ों को यहाँ पे पढ़ना है कि जो कि आपका चांसेस रहेंगे कि सवाल में यहाँ पे परीक्षा में सवाल पूछा जा सकता है। जैसे ही आइएगा जो भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है इससे कुछ सवाल पूछ लेता है। जैसे ही अभी अगर आपको पता होगा कुछ दिन पहले नाटो जो था यहाँ पे क्या था वो न्यूज़ में था, क्योंकि वहाँ पे नाटो में जो आपको पता होगा रसिया यूक्रेन के जो युद्ध हो रहा था उस समय नाटो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। तो हो सकता है आपका एग्जाम में नाटो का पूछ ले के महासचिव कौन है, तो इसी तरीके के सवाल करंट अफेयर में बनते हैं। ये सारा चीज़ों को मैं आपको यहाँ पे जैसे कि एक जगह आप लोग देख रहे होंगे मैं यहाँ पे ऐड कर दिया हूँ। उसी तरह जैसे ही आइएगा नीचे में आइएगा इस करंट अफेयर के सीरीज में, तो मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे एक जगह पे जो भी 500 महत्वपूर्ण करंट अफेयर मैंने जैसा कि बताया जुलाई 2023 से लेकर मई 2024 तक जो भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर थे मैं एक जगह यहाँ पे कर दिया हूँ। इसको पढ़ने से क्या होगा कि आपका एक समय बचेगा, ठीक है, समय बचेगा और सारा कुछ का संकलन आपको यहाँ पे एक जगह मिल जाएगा। जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो भी अच्छा अच्छा क्वेश्चन है, जैसा कि आपको पता होगा हाल ही में यहाँ पे बाफ्टा पुरस्कार दिया गया है, तो किसको यहाँ पे दिया गया है, तो ओपेनहाइमर का जो फिल्म था यहाँ पे उसको दिया गया था। तो इसी तरीके का मैंने यहाँ पे सवाल इसको ऐड किए हैं करंट अफेयर। करंट अफेयर देखिए इसको बनाने में थोड़ा सा बहुत ज़्यादा रिसर्च लगते हैं, आपको भी पता होगा। तो इसको जो भी बाई करने होंगे इसका लिंक, परचेज लिंक है, मैं अपने टेलीग्राम के में दे दूंगा या आपके इस चैनल के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ पे इतना अमाउंट पे करके आप उसको वहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो दोस्तों मैं सबसे महत्वपूर्ण बात आप लोगों को बताना चाहूँगा, बीपीएससी का सिलेक्शन किट, जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई ना क्लास सिक्स से लेकर क्लास टेन तक आपको SCERT और NCERT कैसे पढ़ना है, वही चीज़ मैं यहाँ पे बीपीएससी का सिलेक्शन किट में आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। हर एक चीज़ों को पढ़ने के बाद जो भी हाईलाइट मैंने किए हैं, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, उसको एक जगह पे यहाँ पे कर दिया हूँ। जैसे कि साइंस हो गया, हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, पॉलिटी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, और इसको एक नोट्स के रूप में मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ, जिससे कि सारी चीज़ें आपको एकदम क्लियर से याद हो जाए और जो भी सवाल आए इसी में से आ जाएगा आपको, जो भी पॉइंट्स अगर के सवाल पूछे जाते हैं उसमें से। तो उसके बाद जो आपका शिक्षक भर्ती के लिए एक और चीज़ करने होते हैं वो बीपीएससी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पढ़ने होते हैं, जो कि मैं प्रोवाइड करूंगा। तो ये कंप्लीट एक बीपीएससी का सिलेक्शन किट होगा, जिसमें भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन भी होगा, 500 करंट अफेयर जो अब मैंने आपको दिखाए वो होंगी, बीपीएससी का TRE one, TRE two का क्वेश्चंस भी होगा। तो सारा कुछ मैं एक जगह आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ताकि आपको ज़्यादा इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं होगा। जैसे कि मैंने आप भी अभी भी आपको मैंने बताया कि जो क्लास छः से लेकर क्लास दस तक का टोटल बुक्स होता है, लगभग पच्चीस पच्चीस बुक्स हो जाएंगे आपको। पच्चीस बुक्स को पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल होगा जिनके पास पूरा प्रॉपर टाइम नहीं है, तो उनके लिए ही है ये चीज़ बीपीएससी का सिलेक्शन किट। तो जिनको भी चाहते होंगे ये दिए गए नंबर पे हमको WhatsApp कर सकते हैं और मात्र और मात्र अभी इसको कर सकते हैं, टू नाइन्टी नाइन अवेल कर सकते हैं। I hope कि आप बातें समझ गए होंगे। बाकी मैंने जिस तरीके से मैंने आपको बताया है आपको बस उसी तरीका से इसको पढ़ते जाना है दोस्तों। आपको हम बता रहे हैं ना, पंद्रह दिन के अंदर में आपका यहाँ पर सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। I hope कि ये वीडियो आपका जो पढ़ने का तौर तरीका हो उसमें आपका फ़ायदेमंद शामिल हो। Bye bye.